सारे के सारे एथलीट्स को खत्म कर दिया। कि बहनों का सेक्सुअल हरासमेंट हो रही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। कर रहा है उसकी रक्षा चल रही बीजेपी का आदमी ऐसा हरियाणा हमें नहीं चाहिए।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने हरियाणा विधानसभा चुनाव के मद्देनजर गुरुवार को करनाल के असंध से अपनी चुनावी रैली की शुरुआत की। इस दौरान उन्होंने बीजेपी और हरियाणा सरकार पर जमकर हमला बोला। राहुल ने कहा कि हरियाणा में बेरोजगारी, नशे की समस्या और महिलाओं के यौन शोषण जैसी गंभीर समस्याओं से प्रदेश की जनता त्रस्त है। उन्होंने बीजेपी की नीतियों को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि मोदी सरकार ने देश के छोटे कारोबारियों और किसानों का जीवन मुश्किल बना दिया है। राहुल ने अपनी टेक्सास यात्रा का जिक्र करते हुए कहा कि उन्होंने बड़ी संख्या में हरियाणवी युवाओं से मुलाकात की जो अवैध तरीके से अमेरिका पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने बताया कि इन युवाओं ने माफियाओं को भारी भरकम रकम देकर और खतरनाक रास्तों से गुजरते हुए अमेरिका पहुंचने की कोशिश की थी। इन युवाओं ने राहुल को बताया कि हरियाणा में उनके पास कोई रोजगार नहीं बचा है, इसलिए उन्होंने अपने खेत और जमीन तक बेच दी ताकि विदेश में अपनी किस्मत आजमा सके। राहुल ने अपनी करनाल यात्रा का भी उल्लेख किया, जहां उन्होंने एक परिवार से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान उन्होंने एक छोटे बच्चे के दिल को छू लेने वाली कहानी सुनाई, जिसमें अपने पिता से वीडियो कॉल पर बातचीत की और अपने पिता की हालत को देखकर चीख पड़ा। राहुल ने कहा कि यह स्थिति दर्शाती है कि हरियाणा में कितनी गंभीर समस्याएं हैं। उन्होंने हरियाणा सरकार पर आरोप लगाया कि उनके शासनकाल में परिवार टूट रहे हैं और युवाओं को रोजगार के अवसर नहीं मिल रहे। राहुल ने नरेंद्र मोदी सरकार की नीतियों, खास तौर से नोटबंदी और जीएसटी की भी आलोचना की। उन्होंने कहा कि नीतियों ने छोटे व्यापारियों और उद्योगों को तबाह कर दिया है। इसके अलावा उन्होंने हरियाणा में बढ़ते नशे की समस्या और महिलाओं के खिलाफ हो रहे यौन शोषण के मामलों पर भी चिंता जताई। राहुल गांधी ने आश्वासन दिया कि अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो वह प्रदेश की जनता के आंसू पोंछने का काम करेगी और युवाओं को बेहतर भविष्य देने के लिए ठोस कदम उठाएगी।
सारे के सारे एथलीट्स को खत्म कर दिया। इनके बहनों का सेक्सुअल हरासमेंट हो रहा है और जो कर रहा है उसकी रक्षा चल रही है। 24 घंटे टीवी पे देखो, वो रो रही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। बीजेपी का आदमी है, चिल्लाओ जितना चिल्लाना है, देव के साथ चिल्लाओ, 24 घंटा चिल्लाओ, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, मर जाओ। ऐसा हरियाणा हमें नहीं चाहिए।